Kangana Ranaut ने BMC और उद्धव सरकार को जमकर लताड़ लगाई है। अपने तीखे शब्दों का वार करते हुए कंगना ने उद्धव सरकार को धोकर रख दिया और ऐसा होता भी क्यों ना। उद्धव सरकार के इस शर्मनाक कारनामे पर जवाब मिलना तो तय था। क्या है पूरा मामला, देखिए हमारी इस रिपोर्ट में। बॉलीवुड अभिनेत्री कंगना रनाउत ने BMC की इस गुंडागर्दी को ट्वीट में शिवसेना को Sonia Sena बताया है। कंगना रनाउत ने कहा कि शिवसेना ने राजनीति के लिए बाल ठाकरे की विचारधारा को त्याग दिया है। BMC ने बॉलीवुड अभिनेत्री कंगना रनाउत के पाली हिल के ऑफिस को पूरी तरह से तोड़ दिया है। इस सबसे परेशान कंगना रनाउत ने अपने ट्वीट में लिखा, जिस विचारधारा पर श्री बाला साहब ठाकरे ने शिवसेना का निर्माण किया था, आज वो सत्ता के लिए उसी विचारधारा को बेचकर शिवसेना से Sonia Sena बन चुकी है। जिन गुंडों ने मेरे पीछे मेरा घर तोड़ा, उनको सिविक बॉडी मत बोलो, संविधान का इतना बड़ा अपमान मत करो। कंगना के ऑफिस में की गई तोड़फोड़ पर जज एस जे कथावाला BMC के खिलाफ अभिनेत्री कंगना रनाउत की याचिका पर सुनवाई करते हुए बोले कि नागरिक निकाय ने सुनवाई में जानबूझकर देरी की ताकि ये संपत्ति को ध्वस्त कर सके। BMC ने अपनी इस हरकत पर पर्दा डालने के लिए शिवसेना या किसी राजनीतिक पार्टी के शामिल होने से इनकार किया है। BMC ने वही किया है जो विभाग को शहर में अवैध निर्माणों पर करना है। पर यह तो साफ तौर पर कहा जा सकता है कि कंगना के ऑफिस को तोड़ना और उन्हें परेशान करना उद्धव सरकार का एक सोचा समझा कदम था और अब उद्धव सरकार इस मामले को रफा दफा करने के लिए अलग-अलग तर्क दे रहे हैं जो किसी काम के नहीं हैं, क्योंकि मुंबई में हुए इस हादसे के बाद कोई भी उद्धव सरकार पर अपना भरोसा नहीं जता सकता। अब BMC का नया नोटिस डिजाइनर मनीष मल्होत्रा के पास भी पहुंच गया है और उन्हें सात दिन का वक्त दिया गया, पर कंगना को सिर्फ चौबीस घंटे का। क्यों? इसका जवाब साफ है कि तानाशाही उद्धव सरकार ने कंगना के साथ बदले की भावना रखते हुए ये खेल खेला है। इस बात से जनता ही नहीं बॉम्बे हाई कोर्ट तक वाकिफ है। इस तोड़फोड़ पर सुनवाई करते हुए बॉम्बे हाई कोर्ट ने इसे गलत इरादे से की गई कार्यवाही बताया है। हाईकोर्ट ने कहा कि यदि इस तरह के काम किए गए तो ये शहर रहने लायक नहीं रह जाएगा। Actress Kangana Ranaut social media पर इस वक्त जबरदस्त एक्टिव हैं। कंगना लगातार महाराष्ट्र सरकार पर जुबानी वार करते हुए एक के बाद एक ट्वीट कर रही हैं। इसी बीच कंगना रनाउत ने अपने लेटेस्ट ट्वीट में वंशवाद, कर्म और दौलत को लेकर बात कही है। उनका ये ट्वीट तेजी से वायरल हो रहा है। कंगना रनाउत ने अपने लेटेस्ट ट्वीट में लिखा, तुम्हारे पिताजी के अच्छे कर्म तुम्हें दौलत तो दे सकते हैं, मगर सम्मान तुम्हें खुद कमाना पड़ता है। मेरा मुंह बंद करोगे मगर मेरी आवाज मेरे बाद फिर लाखों में गूंजेगी। कितने मुंह बंद करोगे, कितनी आवाजें दबाओगे, कब तक सच्चाई से भागोगे? तुम कुछ नहीं हो, सिर्फ वंशवाद का एक नमूना हो।
Kangana Ranaut ने इससे पहले एक और ट्वीट कर पीठ पीछे वार करने की बात सोशल मीडिया पर कही है। उन्होंने लिखा, मैं अपनी मुंबई में हूँ, अपने घर में हूँ, मुझ पर वार भी हुआ तो पीठ पीछे, जब मैं फ्लाइट में थी। सामने नोटिस देने की या वार करने की हिम्मत नहीं है मेरे दुश्मनों में, ये जानकर अच्छा लगा। बहुत लोग मुझे पहुंचाई हुई हानि से दुखी और चिंतित हैं। मैं उनके आशीर्वाद और स्नेह की आभारी हूँ। Kangana Ranaut का सुशांत मामले में खुलकर बोलना और उद्धव सरकार की पोल पट्टी खोलना इतना भारी पड़ेगा, ये शायद उन्हें नहीं पता था। पर उद्धव सरकार को हर जगह से हाथ लगी नाकामयाबी इस हरकत का सबूत है कि उद्धव कितना बौखलाए हुए हैं।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।